जैसा कि आपने ये वीडियो देखा होगा कि एक लड़की के साथ बदतमीजी हुई, गलत तरीके से, गलत नीयत से उस पर रंग लगाया गया, गलत उसको ग्रोप किया गया, ये बहुत आम है, ये होली पे होता है। फॉर सम रीज़न इंस्टाग्राम इसको अलाउ नहीं कर रहा। अब जैसे कि आप देख सकते हैं कि होली पे ऐसी चीज़ें होती हैं। ये एक महिला का आ गया ऑनलाइन और इसलिए आपको पता चल गया, लेकिन ये काफ़ी आम है। ऐसा ग्रोपिंग करना, ऐसे गल, गलत तरीके से रंग लगाना, गलत नीयत रखना दिमाग में रंग लगाते हुए, ये बहुत आम है। इस पर मैंने वीडियो बनाई थी अपनी वाइफ के साथ कि कैसे रेसलिंग से आप कंट्रोल कर सकते हो ओपोनेंट को और उसको धक्का मार सकते हो। अपनी लात को यूज़ करके, अपनी लेग को यूज़ करके कैसे आप सामने वाले को धक्का मार सकते हो, क्योंकि आपकी लातें आपके हाथों से ज़्यादा स्ट्रांग होती हैं। तो यही मैं डिमॉन्स्ट्रेट कर रहा था और ये वारदात के बारे में पता चला। अब आप ध्यान से देखिए इस वीडियो को, शुरू में छोटा बच्चा कर रहा है। अगर इस महिला को बेसिक सेल्फ डिफेंस आता होता तो ये उस छोटे लड़के को आराम से हैंडल करके उसको धक्का मार के उस ग्रुप में से बाहर निकलती। बट ना तो उसने ऐसी कोई कोशिश करी बिकॉज़ उसको पता नहीं है। लेकिन उसने एक बहुत अच्छा काम किया कि अपने सर को कवर कर लिया अच्छे से और अपने आप को बचाया बाकी के हमलों से। ये ये नेचुरल है, ये बॉक्सर्स भी करते हैं, ये हर फाइटर करता है, ये बहुत अच्छा काम किया। But again step by step है कि पहले अपने जो अपने से छोटा है जिसको आप आराम से हैंडल कर सकते हो उसको हैंडल करो, धक्का मारो, थप्पड़ और गाली मत दो ताकि सामने वाले के पास वजह ना हो आपको अटैक करने की। ग्रुप से बाहर निकलो, अपनी आंखें खुली रखो। उसने आंखें अपनी बंद कर ली तो अपनी आंखें खुली रखो, ग्रुप से बाहर निकलो और चिल्लाओ, लोगों को इकट्ठा करो ताकि लोग आके आपकी मदद करें। देखो अगर आप थप्पड़ मारोगे तो जिसको लगेगी वो चिढ़ेगा, वो मारने को आएगा। अगर शराब पी होगी उस इंसान ने तो वो और ज़्यादा उग्र होगा और उसके दोस्त भी आएंगे आपको मारने। तो आपको अटैक नहीं करना है। देखो इसमें महिला और मर्द की बात नहीं है, कोई भी इंसान इतने ज़्यादा आदमी से नहीं लड़ सकता, चाहे आप जितना भी सीखे हुए क्यों ना हो। अगर उनके पास कोई हथियार या कोई रॉड या कुछ ऐसा हुआ तो आपको बड़े आराम से वो पीट देंगे, जान से भी मार सकते हैं। ये मूवी नहीं है, ये, ये मूवी नहीं है, रियलिटी है। मगर जितना आपने सीखा है, जितना आप सीखोगे, जितना आप अच्छे फाइटर बनोगे, आपके चांसेस बढ़ जाते हैं उसमें से बच निकलने के लिए और उसमें से तीन चार लोगों को लटाने के। अगर आपको बॉक्सिंग आती है, किक बॉक्सिंग आती है, पता है कि चिन पे मारने से ही आपको कैसे मारना है ताकि आप सामने वाले को बेहोश कर सको। सबसे पहले बॉक्सिंग में, किक बॉक्सिंग में यही सिखाते हैं कि कैसे आंखें खुली रखनी है। ये नहीं आपको आ सकता बताने से, इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपको ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। वो ट्रेनिंग एक डोजो में हो सकती है, वो ट्रेनिंग पार्टनर के साथ हो सकती है, वो ट्रेनिंग एक अच्छे कोच के सामने हो सकती है जो आपको सिखाए कि कैसे मारना है, कैसे अपने सर को बचाना है, ताकि आप अगर स्पारिंग कर भी रहे हो, हल्का हल्का सीख भी रहे हो, तो आपके दिमाग को डैमेज ना हो इसमें। क्योंकि अगर आपका ट्रेनर को नहीं पता दिमाग के बारे में, न्यूरो एनाटमी के बारे में, तो आपके दिमाग में बहुत ज़्यादा डैमेज होगा सीखते वक्त भी। तो अच्छा कोच होना और इसकी ट्रेनिंग लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा। महिला मर्द फ़र्क नहीं पड़ता है कि कुछ भी हो, आपको ट्रेनिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, बेसिक सेल्फ डिफेंस आना चाहिए। तो ये हमारी टीम का मोटिव है, Valhalla Tactical. हम इंडियन आर्मी को सिखाते हैं और अब हम सिविलियंस को भी सिखाने लगे हैं। तो आप ज़रूर ट्रेनिंग ज़रूर लें, चाहे जिससे मर्जी लें, हमसे नहीं तो किसी और से, बट आपका ट्रेंड होना बहुत ज़रूरी है बेसिक कॉम्बैट में, क्योंकि इससे आपकी सेल्फ अवेयरनेस बढ़ती है, आपको कॉन्फिडेंस आता है। अगर आप सामने वाले को हैंडल कर सकते हो फिजिकली, इतना कॉन्फिडेंस है आप में, तो आप डरोगे नहीं कभी। जैसे इस लड़की ने डर के मारे अपनी आंखें बंद कर ली और अपना सर पकड़ लिया। सर पकड़ना ठीक था, अपने सर को बचाना ठीक है, बट बट बीच में खड़े रहना अपनी आंखें बंद करके और कुछ ना करना वो गलत है। उसके उस वजह से आपके साथ बहुत कुछ हो सकता है, आपकी जान भी जा सकती है, बहुत गलत हो सकता है। कुछ ना करना गलत है, उसमें जान जा सकती है, उसमें और ज़्यादा कुछ गलत हो सकता है। धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो सब्सक्राइब करें, लाइक करें। हमारा जिम है मार्शल आर्ट्स का जम्मू में, आप वहाँ आके ट्रेनिंग कर सकते हैं अगर आप महिला हैं चाहे मर्द हैं। अगर आपको लगता है ये ट्रेनिंग वैल्यूएबल है, हमारे डोजो में आइए, जिम में आइए, ट्रेन कीजिए हमारे साथ, आर्मी वाले लोगों के साथ, आर्मी पर्सनल के साथ।